नमस्कार आप देख रहे हैं SPN 9 News और आपके साथ मैं हूँ फिजा काजमी कॉंग्रेस के वधायक वेपन बान खेड़ा ने चुनावायो को एक अजीबो गरीब पत्र लिख दिया है वधायक ने कोरोना से बचुने के लिए पत्र के माध्यम से मांग की है कि आगर इंदौर समेट पूरे मध्य प्रदेश में तेजी से कोरोना फैल रहा है इससे लोगों के मन में फिर से लोगडाउन का डर फैल गया है इसलिए क्योंकि ना आगर इंदोर उजयन देशाव तम तथा पूरे मध्य प्रदेश में भी चुनाव कराई जाएं बड़े बड़े नेताओं की रैलिया कराई जाएं और रैली में भारी भरकम भीड को इखटा किया जाएं ताकि भीड को देखकर कोरोना मध्य प्रदेश छोड़ कर भाग जाएं विदायक विपिन बानखेडा ने कोरोना से बचाओं का उधारन देते हुए बताया है कि बंगाल और जिन राज्यों में चुनाओं हैं वहां भारी भरकम भीड के साथ रैलिया की जा रही है इसे वहां कोरोना ने नजवाने मान कर लिया है वहां हमारे देश की प्रदान मंत्री से लेकर कई राज्यों के मुख्य मंत्री सरकार की गाइडलाइनों का पालन करते हुए प्रचार प्रसार कर रहे हैं इस तरीके से वहां कोरोना का संक्रमन कम हो गया है जबकि तोयवारों के समय लोगों को घर में रहने की सलादी ज़ा रही है आपको बता दें कि मद्यप्रदेश समय तमाम राज्जों में कोरोना का संकर्मन फैलता ज़ा रहा है लेकिन क्या नेताओं के इस तरहां की बयानबाजी से प्रदेश में बढ़ रहा कोरोना का खौफ कम होगा और ऐसे नेताओं की बयानबाजी पर कांग्रेस की और से क्या कुछ प्रतिक्रिया सामने आती है ये भी देखने वाली बात है फ्लाल अभी के लिए इतना ही लेकिन देश और दुनिया की तमाम बाखी खबरों के लिए आप जुड़े रही है SPN 9 News के साथ